अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद साजिद खान और आपके सामने एक नई वीडियो लेकर आया हूं। और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इलेवेंथ साइंस के ऊपर। बच्चे का बहुत ही ज़्यादा क्यूरी आ रहा था, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि आखिर इलेवेंथ साइंस का टेस्ट को कैसे क्वालिफाई करें, इसका क्या क्राइटेरिया, सिलेबस क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, इसके ऊपर मैं आपसे बात करने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल Jamia Coaching Center को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों अगर अभी तक आप ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन ना किए तो जल्द जाए प्ले स्टोर पे Jamia Coaching Center का एप्लीकेशन अभी डाउनलोड करें। डाउनलोड करके वहां से ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो है इलेवेंथ साइंस के ऊपर। इलेवेंथ साइंस के ऊपर मैं बात करने वाला हूं कि इसका सिलेबस क्या है, इसका एलिजिबिलिटी क्या है, टेस्ट में क्वेश्चंस कितने आते हैं, निगेटिव मार्किंग होते हैं या नहीं होते हैं। तो चलिए एक बार सबसे पहले सिलेबस के ऊपर बात करता हूं, आपको ले चलता हूं अपने स्क्रीन। जो मैंने कल इसको नोट कराया था बच्चों लोग ऑफलाइन, वही बताया था। देखिए दोस्तों, चलिए मैं आपको डिस्प्ले पर दिखाता हूँ सिलेबस। सबसे पहले इलेवेंथ साइंस, इलेवेंथ साइंस। चलिए नंबर वन सब्जेक्ट की बात करते हैं। Physics fifteen marks, chemistry fifteen marks, biology fifteen marks, mathematics twenty marks, general knowledge बोले या करंट अफेयर बोले या सोशल साइंस बोले ten marks, English twenty five marks. यानी ये fifteen, thirty, forty five, sixty five, seventy five और हंड्रेड। ठीक है, हंड्रेड मार्क्स के आपका क्वेश्चंस होंगे। फिर भी बता दिया। अब टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं hundred, hundred question hundred marks. ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन होता है हंड्रेड मार्क्स के लिए। अब इसमें बात करें निगेटिव मार्किंग होता है या नहीं होता, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, नो निगेटिव मार्किंग। क्या होता है? नो निगेटिव मार्किंग। ठीक है, निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, हंड्रेड मार्क्स का होते हैं। One question get each mark, यानी एक क्वेश्चन आपको एक मार्क्स के लिए होते हैं। नंबर ऑफ टाइम की बात करते हैं, आपको टाइम मिलता है। देखिए फॉर एग्जांपल हंड्रेड क्वेश्चन है, तो आपको हंड्रेड मिनट्स, ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मिनट्स, आपका एक घंटा दस मिनट हो गया, सॉरी एक घंटा चालीस मिनट हो गया, ठीक है। अब आता है बात कि हमें टोटल कितने घंटे का टाइम मिलता है, ठीक है। तो हमें टोटल दो घंटे का टाइम मिलता है। कितने घंटे मिलता है? टू our. हमारा जो टाइम मिलता है टू our मिलता है, यानी वन ट्वेंटी मिनट्स हमको मिलते हैं। वन ट्वेंटी मिनट्स, एक सौ बीस मिनट में हमको हंड्रेड क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन करने होते हैं हंड्रेड मार्क्स के लिए वन ट्वेंटी मिनट्स। यानी देखो जो मेन चीज आपको ध्यान देना है, क्या ध्यान देना है, देखिए मैं बता रहा हूं। आपके पास टाइम वन ट्वेंटी मिनट्स आपके पास टाइम है, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चंस आपके पास, क्वेश्चंस हंड्रेड मार्क्स के होंगे, हंड्रेड मार्क्स के होंगे, नो निगेटिव मार्किंग, ठीक है, निगेटिव मार्किंग। सबसे बड़ी बात है कि हमारे पास वन ट्वेंटी मिनट्स है, हंड्रेड क्वेश्चंस है, और क्या है, बॉबलिंग वाला, हमें बॉबल करना है। अगर टिक करना होता तो यूं मार देते, हमारा टाइम कंप्लीट, लेकिन हमें क्या करना, इसको बबल करना है। One answer got twenty second for bubbling, twenty second for bubblings, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड हमारा बॉबलिंग में लगता है, यानी तीन क्वेश्चन पे हमारा एक मिनट बॉबलिंग में लग जाएगा। अगर जब हम बबल्स करेंगे तो उसमें हमारा तीन एक को एक मिनट में तीन क्वेश्चन को हम बबल्स कर पाएंगे। दस मिनट में तीस, बीस मिनट में साठ, और मतलब ऑलमोस्ट समझिए कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स तो आपका बबलिंग में चला जाएगा, ट्वेंटी फाइव मिनट्स ऑलमोस्ट, क्योंकि एक क्वेश्चन बीस मिनट बबलिंग आपको लगेगा। खूब फास्ट कीजिएगा तो पंद्रह सेकंड, सॉरी बीस सेकंड आपका लगेगा। अब खूब ज्यादा फास्ट करेंगे तो पंद्रह सेकंड आपको एक बबलिंग में लगेगा। बाहर भी नहीं जाना चाहिए और कंप्लीट भी होना चाहिए, यानी आधा अधूरा भी नहीं रहना चाहिए। तो ये सारी चीजें है। तो हमें करना क्या है, क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। देखिए सबसे पहले हमें एक बार में जो पंद्रह मिनट्स मिलता है, टोटल तो वन ट्वेंटी मिनट्स मिलता है, लेकिन इसमें जो पहला पंद्रह मिनट्स है ना, पहले जो आपको पेपर मिलेगा तो पहले फिफ्टीन मिनट्स आप बिल्कुल क्वेश्चन को रीड आउट एकदम आराम से, शांत माइंड से, बिल्कुल ध्यान से, कुछ आंसर आपको नहीं करना है। सिर्फ क्या करना है, क्वेश्चन पे बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से ध्यान देना। Only for fifteen minutes. Fifteen minutes आपको हंड्रेड क्वेश्चन पे ध्यान देना है। आपको हंड्रेड क्वेश्चन पे फिफ्टीन मिनट्स आपको ध्यान देना बिल्कुल अच्छे तरीके से कि आपने ध्यान दे दिया। अब जब आप फिफ्टीन मिनट्स अच्छे से ध्यान दे देंगे तो पूरा क्वेश्चन का निचोड़ आपके सामने आएगा, आपके आंख के सामने नजर आएगा, बिल्कुल आपके आंख के नजर के सामने दिखेगा पूरा फिफ्टीन मिनट्स का जो भी आपका कंक्लूजन था क्वेश्चन ऊपर। अब करेंगे क्या, जो जी के है, बायोलॉजी है, ठीक है, जी के है, बायोलॉजी है, सबसे पहले इस क्वेश्चन को आप करने की कोशिश करेंगे। और सबसे पहले क्योंकि इनको देखना और आंसर मारना है, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपको, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव से हमने हमें पता है कि फाइव का आंसर सी होता है, तो हम डायरेक्ट अपना आंसर शीट में फाइव का आंसर सी बबल करेंगे। समझ में आया? ये ना कि हम अपने क्वेश्चन पेपर में इसको बबल करेंगे, ठीक है। हमने डायरेक्ट क्या करना, आंसर सी को बबल करना है। इसी तरीका से पहले जी के, उसके बाद बायोलॉजी, then आपको इंग्लिश, then उसके बाद क्या करना है, आपको इंग्लिश की बबल करना है, ठीक है। तो आप नंबर वन आपको बता रहे हैं कैसे करेंगे, तो आपका टाइम पूरा बच जाएगा और आपको टेंशन नहीं होगा और आपके आंसर भी कंप्लीट हो जाएंगे। नंबर वन आपको क्या करना है, जी के। नंबर टू बायोलॉजी। आपका जी के में आ जाता है करंट अफेयर और सोशल साइंस। उसके बाद नंबर थ्री इंग्लिश, इंग्लिश देखना। नंबर फोर आपको केमिस्ट्री, केमिस्ट्री। नंबर फिफ्थ आपको फिजिक्स देखना है एंड नंबर सिक्स में आपको मैथ्स देखना है। अब मैंने ये सेशन क्यों आपके लिए बताया, ये सेक्शन क्यों बताया आपके लिए, ये सेक्शन बताने के लिए कि आपको एक बार देखना यस नो डिसीजन, आपका टाइम कंज्यूम नहीं होना। इसमें भी यस नो है, उसके बाद आपका टाइम कंज्यूम नहीं है। इंग्लिश में थोड़ी बहुत आपको दिमाग लगाना पड़ सकता है कुछ सेंटेंस में उसको कि किसका क्या होगा, टेंस का होगा, प्रीपोजिशन का होगा, या नरेशन एक्टिव का होगा, या एंटोनिम सिनोनिम्स क्या होगा, इसमें थोड़ी सी दिमाग लगाना पड़ सकता है, फाइव परसेंट, ठीक है। Then chemistry में आपको ये भी नॉर्मल है लेकिन फॉर्मूले होते हैं। फिजिक्स में कुछ न्यूमेरिकल्स भी आ जाते हैं तो थोड़ी सी टाइम लग जाता। और मैथमेटिक्स में समझिए कि आपके नाइन्टी परसेंट आपको क्या होगा, यानी कैलकुलेशन होगा, तो हमें कैलकुलेशन करना होगा। तो लास्ट में ये सारे हम क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे, अस्सी क्वेश्चन कर लेंगे, तो हम एक मेंटली मेंटली फ्री हो जाएंगे। मेंटली कैसे फ्री हो जाएंगे कि हमने अपना अस्सी क्वेश्चन ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया, उसके बाद आप टाइम के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। अब इसमें मैथ्स में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे कि जो आपका देखना है और टिक कर देना, देखना है टिक कर देना है। उसके बाद जो भी रिमेनिंग टाइम बचे उसमें आप क्या करें, पहले सॉल्व करें। सॉल्व करने के बाद लास्ट में अब आपको लगे कि नहीं सॉल्व कर पाऊंगा और नहीं हमारे पास टाइम बचे, तब वहां पे तुक्का मारो। पहले दो ऑप्शन लो, ये लग रहा है या ये लग रहा है, इसके बाद डिसाइड करो, ठीक है। उसके बाद तुक्का मार दो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं। आपको कोशिश करना है कि पहले अस्सी मार्क्स का मैं बिल्कुल अच्छे तरीके से उसको कंफर्म कर लूं, अच्छे तरीके से उसको मतलब आंसर सही कर लूं, उसके बाद जो बीस मार्क्स का है उस पर आप खेलो। अब देखिए नंबर, जो सबसे मेन बात आता है कि टेस्ट को क्वालिफाई कैसे करें, टेस्ट को क्वालिफाई कैसे करें, टेस्ट को कैसे क्वालिफाई करें, टेस्ट को क्वालिफाई कैसे करें। How to qualify entrance of eleventh science of Jamia Millia Islamia twenty twenty-one to twenty twenty-two session, कैसे टेस्ट को क्वालिफाई करें। आपको करना क्या है, टोटली फोकस ऑन साइंस और इंग्लिश। साइंस इंग्लिश पे पूरा ध्यान दो। इंग्लिश पे पच्चीस आउट ऑफ तेईस लाने की कोशिश करो, ठीक है। तेईस लाओ। एंटोनिम सिनोनिम्स का ऐसा मैंने टॉपिक्स बताया है कि जो फाइव मार्क्स के क्वेश्चन होते थे बच्चे एक नंबर लाते थे, तुक्का वगैरह से दो नंबर लाते थे, अब वो भी नहीं ला पाते कुछ बच्चे, तो आप वो ट्रिक से five out of five gain कर सकते हो, ठीक है। तो आप पच्चीस में तेईस लाने की कोशिश करो। और साइंस जो है, साइंस भी आप उसमें पैंतालीस में चालीस लाने की कोशिश करो। ये दो सब्जेक्ट पे आप ध्यान दे दो तो आपका यहाँ पे हो जाएगा तिरसठ मार्क्स आउट ऑफ पच्चीस और पैंतालीस, क्या है, कितना हो गया सेवेंटी। सेवेंटी में अगर तिरसठ आप ला दिए तो आपका लगभग सात नंबर कटा, ठीक है। अब आपके पास तीस मार्क्स बचता है, तीस मार्क्स बचता है, टेन मार्क्स जी के, इसमें फाइव मार्क्स लाओ, हमारा मार्क्स आ जाता है अड़सठ, यहाँ पे चला जाता है सेवेंटी प्लस टेन, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी मार्क्स मैथ बचता है। अगर ट्वेंटी में आप टेन मार्क्स भी लाते हो तो आपका अठहत्तर हो गया और अठहत्तर पे आप इजीली टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। अठहत्तर पे सेवेंटी अबव आप टेस्ट क्वालिफाई कर सकते हो अगर सेवेंटी अबव लाओ तो। लेकिन इस बार की जो एक्सपेक्टेशन करो आप हायर से हायर करो। क्यों हायर से हायर करने में फायदा आपको ये है कि आप देख रहे हैं कि पिछले समय से लॉकडाउन चल रहा है तो कटअप बहुत ज्यादा जा रहा है, क्योंकि पूरे इंडिया से एक परसेंट जो बच्चे होते हैं टेस्ट को क्वालिफाई करते हैं, टेस्ट को क्वालिफाई करते हैं। और वो कौन से बच्चे होते हैं? जो स्टडी करने वाले होते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम लोग लॉकडाउन का मजे लेते हैं, इधर घूमना उधर घूमना, मूवीज फलाना ढिमकाना, we are wasting our time, so we can't able to compete with the great students, great personality, those who are always focuses on the studies. तो वो क्या करते हैं, हमेशा स्टडी पे फोकस करते हैं। अब उनको क्या टाइम एक्सटेंड होते जा रहा है, उनके लिए बेनिफिट है, आपके लिए लॉस है। क्यों? एक परसेंट बच्चे टेस्ट क्वालिफाई करते हैं और पूरे इंडिया से एक परसेंट ऐसे बच्चे होते हैं जो स्टडी का कीड़ा होता है, पढ़ाई का कीड़ा होता है, उनका पढ़ाई मतलब समझ पढ़ाई का बहुत बड़ा कीड़ा उनके अंदर होता है। तो जितना ज्यादा टाइम मिलेगा उतना ज्यादा वो याद करेंगे, उतना ज्यादा वेस्ट करेंगे, तो आपके लिए नुकसान होगा, यानी कट ऑफ हाई जाएगी, ठीक है। तो इस पे आप ध्यान दें। और जो नंबर ऑफ सीट्स की बात होगी वो नेक्स्ट वीडियो में भी बता देंगे आपको, पर्टिकुलर डिस्प्ले पे ले जाकर दिखाएंगे कि नंबर ऑफ सीट कितना है। ऑलमोस्ट आपका दो सौ ग्यारह साइंस में सीट है। अब स्कूल का डिस्ट्रीब्यूशन, जो गर्ल्स होती हैं उनके लिए फोर स्कूल है, जो बॉयज है उनके लिए दो स्कूल है। तो नंबर ऑफ ऑप्शन के स्कूल की बात करें चार है। पहला जो ऑप्शन है Jamia सीनियर सेकेंडरी स्कूल, जिसको मॉर्निंग शिफ्ट के नाम से जाना जाता है, तो सबसे मेन स्कूल है, उसमें आप ऑप्शन वन डालें कि आपका स्कोर अच्छा है तो सबसे पहले वो मिले। नंबर सेकेंड जो आता है Jamia girls senior secondary school, जो उसमें सिर्फ बच्ची ही यानी गर्ल्स ही अप्लाई कर सकती है, तो भी एक मेन स्कूल है। नंबर थर्ड आता है सैयद आबिद हुसैन, जिसमें बॉयज गर्ल्स दोनों थे, कोएड होता है। एंड नंबर फोर्थ जो होता है वो आपका Jamia girls senior second Jamia girls self finance school, यानी Jamia girls senior secondary school self finance के नाम से जाना जाए, वो फोर्थ स्कूल है। तो गर्ल्स के लिए अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है क्योंकि कटअप भी कम आते हैं उनके, और स्कूल्स नंबर ऑफ स्कूल्स भी मल्टीपल ऑफ बॉयज है, यानी डबल्स है उनके, तो ऑप्शन उनके पास बहुत ज़्यादा है। तो गर्ल्स थोड़ी सी अगर आप मेहनत कर देंगी तो मेरी सिस्टर आपकी टेस्ट आसानी से क्लियर हो सकता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आप बॉयज जो है हमारे, तो बॉयज बॉयज ही होते हैं, स्टडी करें, टाइम वेस्ट ना करें, गर्ल्सों के पीछे इधर उधर ना अपने टाइम वेस्ट करें। टू मंथ ओनली मेहनत कर दे, टू मंथ का मेहनत आपको Jamia में दो साल रख सकता है, चार साल रख सकता है, अदरवाइज आपको बाहर निकाल सकता है। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। अगर कोई भी क्यूरी करनी हो तो आप कमेंट करें, कोई भी वीडियो बनानी उसके ऊपर कमेंट करें, उसके ऊपर वीडियो बनाई जाएगी। चलिए उम्मीद कर रहा हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं हूँ मोहम्मद साजिद खान, दुआओं में याद रखना। That's all, अल्लाह हाफिज़।